वरणिवे सरमनिय दर्ष्यनम् मन्दहा सरुचिराननां भुजम् पूजेतं सुरनरोत्तमे एरमुदा धर्मनन्दनमहं विचेंतये ओमवतारिने स्रिस्वामिनारायनायनमो नमह स्री सहजानन्दाय नेलकंठायच नमो नमह स्री गुरुचरन कमले भ्यो नमो नमह बोलो स्री स्वामिनारायन भगवानने स्री हरी कुष्ण महराजने स्री घनस्याम महराजने बदा भक्तोंने जय स्री स्वामिनारायन हरी चरित्रामुद सागर पूर बिजु तरंग ओगंत्रिस्मो गोपाल योगिनी कथा आपने सांभलिये छिये जहने भगवान सिवाई बिजी कोई आसा न थी अने माईक सुख माथी जहनू मन उदास छे एवो दरेक आत्मा ए योगी छे एतले के परमात्माना योग करवानी ताकात वालो छे एवा आत्मा उपर कुर्पाकरीने सामे चालीने भगवान अथवा भगवान जेवा सत्पूर्शो पधारे छे गोपाल योगीने भगवान श्रीहरीनी प्राप्ती थाई अनंत कोटी ब्रह्मान्डो ना अधिपती पुरुसोतम नारायन जेने गुरु तरीके पसंद करे सामे चालीने प्रार्थना करी हुँ आपनों सिस्य छु आप मारा गुरु बनो अने आप मने तमारी पासे रहली योग विद्या शिखवो खरेखर गोपाल योगी कोई यवा महान योग पुरुस छे आपना सास्त्रों मा येमना विशे वो उंडान थी कि जाजो लखायों हेवल थी बद्धा ग्रन्था पुरु नी कता साम्भलीने येटली वस्तु नकी थाई सत्वरस नी वर्विजरनी महारादनी याहर लांबाव लांबू स्रीहर्युकान गोपिल योगीनी सत्थे थायो एक वरस जेटलो समय महारात्या रया कोईक जिग्याए दंड आपवा माते गया कोईक जिग्याए कल्यान करवा माते गया पण आकोई एवा संत हता कि जेनी पासेती कैक लेवा पण गया अन्य जेने सामे चालीने कैक देवा पण गया सद्गुरु मुक्तानंद स्वामी कहे छेहे राजन हे उत्तम राजा हवे तमे साम्भलो सुन हो उत्तम न्रिपसब स्रीहरी की कहूं बात जोग अभ्यास किये जिमी तिमी कहूं साक्सात सुन हो उत्तम न्रिपसब स्रीहरी की कहूं बात जोग अभ्यास किये जिमी तिमी कहूं साक्सात भगवन स्रीहरी योग अभ्यास केविरित्य करियो ये वात हवे तमने संभळावू छु तमे सांभळो अनन्त ब्रह्मांडुना आधार स्रीहरी योग कलानो अभ्यास करवा माटे प्रत्थम चमतकार रुप ग्रंथने बढवा मांडिया योगना जे आठ अंग छे पहला तो तेना नाम सिख्या योगीना योगना जे मोलभूत आठ अंग तेने सिखवा मां वर्णीने गणोज उमंग हतो वर्णी स्वयम बुद्धिना अने गुणना भंडार छे योगना पन भंडार छे चता अनंत जिवोनो उद्धार करवा माटे उदार मनुष्य चरित्र करे छे अश्टांग योगना अलग अलग सुखुरूप जे नाम छे तेने हवे हुँ कहू छु यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान अने समाधि योगना आठ अंग छे परमसुखदाई स्रीहरिये ते आठे अंगोंने थोड़ा दिवसोमा सिखिली धा जोग अश्टांग के कहू अब नामा, प्रत्यक, प्रत्यक, महा सुखदाई मा आठे आठ योगना अंग छे एतले के आठ लेवल छे येना नाम आपने सांभलिया, भगवान श्रीहरी ने आठे आठ अंग सिखवानों अत्यंत उमंग हतो हवे आपने थोड़ू सांभलिये योग एतले सुँ, योगना आठ अंग एतले सुँ अमेरिका मा तो योगनों योगा थे गयू लामबा टुका थवू, फिजिकल एक्सरसाइज करवी ए अमेरिकानों योगा माने ली था पन योगा फिजिकल एक्सरसाइज न थी फिजिकल एक्सरसाइज करता आगल घणी बधी वस्तु छे दुनिया मा सौथी वधारे मा वधारे अत्यारे डिमांडेबल वस्तु होई तो योग छे कदा तमने खबर हसे योग माटे युनाइटेड नेसंस मा नरंदर मोदी ये भारते एक रिक्वेस्ट मुकी दरखास्त मुकी क्या आखी दुनिया मा लेबर माटे कोई दिवस उजवाई छे आखी दुनिया मा पिताने याद करीने माताने याद करीने आद दुनिया नी सारी सारी विभूती वक्ती वस्तु एना योगदान एने नही ने दुनिया मा एकाद कोई सारो दिवस नक्की थायो छे पन दुनिया ने जेने घणू आय पूछेवा योग माटे एका दिवस नक्की थाई United Nations ना रेकोड मा नोंधायली हमना नी घटना अजी 3-4 मैना थाया अजय इबाई कोई रिक्वेस्ट आवे यहने आखा दुनिया ना बद्धा देशोयने एग्रिमेंट आपे सौथी वधारेमा वधारे एग्री लोको थया होई United Nations नी स्थापना पच्छीना अत्यार सुधिना इतिहास मा तो योगनी रिक्वेस्ट उपर सौथी ओछा समय मा वधारेम वधारे देशो एग्री थाई गया कि योग माटे एक दिवस नक्की करवो जोई 21 जून 21 जून अख्छी दुनिया मा योग माटे नो दिवस डिस्टाइड थयो हवे आउता वरसना केलेंडर थी 21 मी जून मा दर वक्ते एले आ वरसे थी ज एतले आ 21 मी जूने अख्छी दुनिया मा सौथी वधारे मानसो ते दिवसे योगो करवाना छे जिहे योगनी खाली एक कड़ा दुनिया ने सामे आवी कई के बही तमें लामबाटू का थाव थोड़ी सिस्टमेटिक तमें एक्सरसाइज करो तो फिजिकल फिटनेस तमारा अमुक प्रकारना रोगो अमुक प्रकारनी उपाधी ओटोमेटिक सान थाई जाईज एक तको पन लोकोई नथी जानू योग एक तको जेतलो पन योग सास्त्रनी वास्तविकता लोको नी सामे आजी नथी आवी त्यारे आपन नेम थाई आपना देशमा आवी केटली बधी विद्याओ हती योग विद्या, ज्योतिस विद्या, जे माखी दुनिया ने त्या रस्ट छे, आपनों ज्योतिस का यजेवे जेवू तेव न थी मानसने बेठेल जोई, योतिस सास्त्र एना अलग-अलग प्रकारों छे, अंक सास्त्र छे, मानव सास्त्र छे, प्रस्नोत्तर सास्त्र छे, जातक सास्त्र छे, योग नी योतिसनी अलग-अलग कडावो अलग-अलग विद्यावों छे ए बधी विद्याओने अभ्यास करता एकली वस्तु नकी थाई कि ज्यारे भारत मा ए बधी कड़ाओ खिलेली हती एना सारा सरा विद्वानों पंडितों हता राजाओ एवा पंडितोंने पूरस्कृत करता हता राज्य द्वारा एवा पंडितोंनु सनमान थतु हतु ए विद्यावने प्रमोट कराती हती त्यारे चोकस ए देश सम्रूध हतो जिहारे आपने ज आपना देशनी विद्यावने भुल्या और बिजानु एक्सपोर्ट करता थया बिजानु स्विकारता थया बिजाना गुणो गाता थया त्यार थे आपना देशनु पतन सरू थयू योग येना केटला आर्थ छे तो योग सास्त्र आपने त्यागू केवाई पतन जली मुनी यमना द्वारा करवामा आवेलू सास्त्र पतन जली योग सुत्र आपना मोड सास्त्रो बद्धा सुत्रात्मक छे सुत्रात्मक नो अर्थ थाए बहु नाना नाना एतली नानी वात होई अजे भाई योग सुत्र जे पतंजली मुनिय लख्यू छे येनु एक सुत्र बोलू योगस चित्त वृत्ती निरोधह आत्लूद लख्यू जे पना आना उपर कोई दस हजार पेज लखे तो योचा पड़े येने समझा माटे कोई हज्जारों कल्लाक सुधी बोल्या करे तो पने वस्तु जेतली ओची एक्स्प्लेन थाई येम लागया पन ने केमा आजी घणी वस्तु एक्स्प्लेन करवानी जरूरत देखाई योग एटले चित्त वृत्ती निरोधह मानसनू फेलातु मन जगतमा चारे बाजू विखरातु चित एचितने पाचु वालवू मानसनी फेलाईली वृत्तियोंने अटकावी जुदा जुदा प्रवाहमा दोडती मानसनी भटक्रती वृत्ति ने एक प्रवाहमा बांधी ने एक जग्याए स्थीर करवी एक जग्याए जोडवी एनू नाम योग योग नो गुजराती मा पन अर्थ थाई योग एटले जोडाऊ पन रुत्ति थी जोडाऊ मन थी जोडाऊ योगस चित्तव रुत्ति निरोधह गीता जीमा पन योगना खुब सरा अर्थ करवामा आएवा छे पन आपड़े अत्यारे एक अर्थने ध्यानमा लईने आगल वधिये वचना मृत्मा स्रीजी महराजे द्रश्टांत आइपू जेम जेवी रिते अलग अलग प्रवाह चालता होई कोस चालता होई एना अलग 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 प्रवाह होई अने 20 कोस ना अलग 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 प्रवाह वहे छे महराज एम कहे विशे विश प्रभाजो भेगा थाई ने तो कोड़ा पूर जेवू पूर आवे एमा कोई वस्तु टकी न सके एम मानसनी दसे दस इंद्रियो अलग अलग दिसामा बठके छे आँख कोई जगे बठके छे कान कोई जगे बठके छे मन कोई जगे बठके छे एवु नई एक आँखनी पन पाची दस वुरुत्ती छे तमार यक मारी पन विचे विचारे छे आसपास जेतली वस्तु तमने देखाई छे एक साथे मानसनी आँखनी वुरुत्ती गणवा मावे तो बे, चार, पाच, पचास, सो, बस्तो, पांसो, हजार जेकली पच्छी एनी तिक्ष्णता तमे अत्यार मने जोओ छो मायक ने जोओ छो आसपास तुम बेग्राउंड जोओ छो एक मिनिट मा तमारू मन अत्यारे विज्णाने नोंधेली वाद एक मिनिट मा मानसना मन मा वीस हज्जार करता पण वधारे विचारू आवे जे साइन्टिफिकली प्रूथ हेली वाद नर्मदानी रेति मा बेठेला स्रीजी महराजे मुक्तानन्द स्वामी वगेरे संतो, सुराखाचर वगेरे भगतो बेठा आता सुराखाचर ने पुछिऊ सुराभगत, तमने कई घाठ संकलप थाई छे क्यारे सुराखाचर वगेरे महराज, तमारा जेवा भगवान मल्या, अवे घाठ संकलप से ना फरी महराजे मुक्तानन्द स्वामी ने पूछिऊ के स्वामी तमने कोई संकलप थाई छे तेरे मुक्तानंद स्वामिये नर्मदानी रेती नी मुठी भरी अने मुठी आम वावलता स्वामियेव बोलिया कि आ नर्मदानी रेती मा जितला करण छेने महराज एतला घाट संकल्प सतत्त या करे छे गेला नदीमा स्नान करवा स्रिजी महराज आएवा चो मासानो समय हतो उपलावास मा वर्साद खुब थेलो वर्साद ने कारणे गेला नदीमा एवू पूर आवेलू एवू गांडो प्रवा हतो एनू नामत्चे गेला कायम माटे एनो गांडो प्रवा होई अंदर मानस नावापन न पड़ी सके एवा प्रवाने लिध्ये एनू नाम पड़ू गेला एकले गांडी गांडी एकले उत्तम उन्मत उन्मत गांडी होवा ने कारणे एनू नाम पड़ू उन्मत गंगा आ गहला नदी इना गांडा तूर प्रवाह ने जोही ने स्रिजी महराज संतो ने कहे छे संतो देखाई छे आ प्रवाह संतो एक वहाँ महराज अरे महराज आज आ गहला ना गांडा प्रवाहमा पड़वाजेव Whole लाकतू नं थी प्रभु आमा श्नान करूँ आजे अगरू छे महराज अस्ता अस्ता बोल्या संतो बिजु कई समझाई छे ना महराज बिजु तो तमे समझाओ आ गेलाना गांडा प्रवाह जेवो मानसना मनन विचार नो प्रवाह छे ये मानसना मनना विचारना प्रवाहमा जेतला जेतला पढ़ाने आ गेलाना प्रवाहमा पढ़ेलो कदाच बची सके पड़ मानसना मनना प्रवाहमा जे भढ़ाने ये माथी कोई सलामत न थी मननू धार्यू करवा गया मननी इच्छाव पुरी करवा गया मननी मुरादों बर करवा गया येवा दरेक मनुस्यों येवा तमाम मुनियों तमाम महर्शियों ये बद्धा धूल चाटता थही गया सूरत मा मुक्तानंद स्वामी आयवा छे स्वामी नी साथे साइट संतों छे साइट जेतला संतों ने लईने मुक्तानद स्वामी शूरत मा रोकाया छे श्वामीनो जह घर मा उतारो हतो ए घर नी बाजु माज कोई मदारी कारण के आव मुझा युद जुनू घर होई त्या संतारो आपेलो बाजु मा कोई मदारी रे और एंडे माकडु बांधी राखेलो है स्वामिया वजु सभा करे संतो आम बेठेला संतो नो ध्यान अबाजुना घर बाजु जाई अने त्या पिलू माकडु होतु है माकडु तो बेठु बेठु सु करे खड़ेक सिध дос खाई, खड़ेक उन्दू थाई, खड़ेक उपर चड़े, खड़ेक निचे चड़े, आपट एगणा माकडा मंदिर माओ नाना जोचन तमे ये अड़्धो कल्ला कथा मा स्थीर ना बेशे, खड़िक खुडची उपर चड़े, खड़िक सिर्षासन करे, खुडची उपर थी उंधा लटके, येने टाइम पसार करो ये कल्ला के लेक गम्मे तेरिते करे, पेलू बांधेलू माकडू एतले के वांधरू ये जुदा दिखेल करे, दरेक संतो नू मन एवाजु खेचाई। मुक्तानंद स्वामी तो अंतर्यामी जेवा हता, भगवान जेवो ये स्वरी यहतु। एं मुक्तानंद स्वामी अंतर्यामी रुपे जानेलिधू का दरेक साधुव बेठाचे सभामा वातमारी साम्भले छे, पन द वच्चे थी कोईक निकले ने तो एक साथे हज्जालो मानस नुँ चित तूटी जाई सामाटेव नियम करवा माई उग चालू वक्ता कथा करता होई तेर चालू कथा ये बिजा मानस आवी स्वागत पन न करे अमना चालू थयु छे उचालू कथा मा वच्चे आवे आर पेरावे बदु जाज्यातनू करेए पन ये शास्त्र सम्मत न थी कारण के भगवान्नी कथानो प्रवा चालू थयो होई बधाना मनेमा डुबा होई अने तिया एक व्यक्ति वच्चे आवे तिया बधानो प्रवा पाचो तुटी जै मानसना सरीर करता पण मानसना मनने केलवू ए वधार्य घुरू जे योगनू मुख्य सुत्र मानसना सरीर ने केलवानू न थी योगनू मुख्य लक्ष्य मानसना मनने केलवा माटे नू जे अने केलवाईलू मन ज़ मुर्तिमा जोडाई जे मुर्तिमा चोटे जे मुक्तानंद स्वामिये संतो ने पुझ्छु के संतो आपने आ महरादनी वातो करिये छिये तमें बधा सांबलो छो पन मारेक प्रस्ण पुछो छे निखालस भावे तमें बधा जवाब आप जो आ कथा दर्म्यान जेह साधुनू एक पण वकत मन आ पाचल माकडू छे त्या न गयू होए उची अंगली करो एकला बधा संतो बेठेला हता पनि निर्दोस साधु होता निस्कपट साधु होता यमाथी एक साधु ये उची अंगली करी मुक्तानंद स्वामी राजी थया यमने भेटी पड़्या इन नानाम नाना संतता पन यमनु नामतु गुणातितानंद स्वामी अने मुक्तानंद स्वामी त्यारे यम बोल्या कि साधु छेतो नाना पना साधुनी समझन खुब मोटी छे आजे आपड़े कईये छेने आजे आपनले लागे गुणायत्यानन स्वमी नाना आशेव लागे डंको वागी ज्वाकी दुनिया महें स्वामी नो तो सर्वो परी उपासना ये साधु द्वारा फेलानी सोरट नो दिविय सत्संग सोरट नो लिलो घेरो सारामसार येक सत्संग नो बाग ये गुणायत्यानन स्वमी द्वारा खिलियो पन क्यारे येनु केलवाईलू मन हतु त्यारे योगनू काम छे फेलायलू मन फेलायली इंद्रियो नी वृत्तियो येने संकुचीत करी एक विशे उपर स्थीर करवी थोड़ू तमने एतला माटे कहुच्छू समझाई बाके आज योगनी वाता एतले बद्दान एतलू खबर छे किलुक स्वामी रामदेव जी कसरत करें कसरत करवी एतले योगा ए योग छे पन योगनो एत भाग एक परस्थंटे चेना करता घणू आगल छे मन उपर माइन्ड, सबकोंश्यस माइन्ड, बेप्रकारनू मन एना उपर एतलू बधू विचारों कोई लख्यू छे, दार्षनी कोई लख्यू छे अर्विंद घोस, रमण महरसी, अमेरिकानो दिपक चोपरा, केलिफोर्नियानो, आख्खी दुनियामा वधारेमा वधारे संसोद्न और विशे हमना हमना मन बन्तु जाई छे अत्यारनू विजणानियम माने छे, मानसना सरीर मा जेतला रोग छे, आलोकुन एवग केवू छे त्यारे तारण, के मानसना सरीर ना नाना मोटा अलग अलग प्रकारना जुदा जुदा प्रकारना जुदी जुदी केटे गरिना रोगो, जो बध्धा केलकुलेट करवामा आवे येना प्रकारों साथे 6 करोड जेतला रोगों त्यारे चे केतला केतला रोग फिखुदाजा येव केई छे आलोको पड़ एक एवी चे केना करता पाण येना करता पाण केतला घणा अलोको नुकेव चे 10 टाइमस मोर mental problem छे mental disease physical disease करता पाण 10 टाइमस मोर छे इतोजिक पकड़ाया पन नथी diagnose पन थया नथी खबर पन नथी पड़ी दवा पन नथी सोधानी आत्मात्या केना थी करे जमानस क्रोज केना थी करे छे काम क्या थी आवे छे लोब क्या थी आवे छे मह क्या थी थाई छे मद क्या थी जागे छे, इर्षया क्या थी जागे छे, अदेखाई क्या थी जागे छे क्या थी जागे बोलो मन होई चंगा, तो कत्रोट में गंगा मन स्वस्थ न थी, एतले आब दा प्रोब्लेम छे गोपाल योगी ने निलकंठ वरणियक कईू योगी राज, तमें अंतर्थी स्वस्थ लागो छो, एनो अर्थ थयो, तमारू बोडी, तमारू सरीर भले दुबलू देखाई, पन तमारू मन तंदुरस्त छे गुरुजीनी आ वात में वर्षो पेला एक वार सांबलेली, पन मने हजी एवानेवा सब्द याद छे गुरुजीनी कहे, मोटा पूर्षोनी तन आपना जेवु देखाई, बेपगी होई, बेहात होई, मोटा पूर्षोनी तन आपना जेवु देखाई, पन मोटा पूर्षोनी मन आपना करता गणू जुदू होई छे, एकले महा पूर्षो केवाई छे, एकले एवा महा पूर सोज आपने भगवान मा जोड़ी सके येना सरीर्थे नी विशेश्था न थी पड़े नू मन क्यों होई अमार आसित भगत ने पूछो ने त्रानू वरस ना ध्यानी स्वमिने तमे जोयान आसित भगत तानू वरस 93 वरस नी उमर पड़ेमनी साथे बेठा होई है मेपन घणिवार दर्शन करेला अपन आतलू नजीक थी बेस्वान उचू मले मोटा समयामा गया होई दूर्थी दर्शन करया होई निकली गया होई है गुरुजी साथे अमना वडताल मा 2-4-5 वकत स्वामी साथे मिटिंग मा बेस्वान उठाई स्वामी साथे समयामा बेस्वान उठाई स्वामी साथे ओफिस मा एके कल्लाक अर्धोर्दो कल्लाक बेस्वान उठाई पर आपन ने चोकस समझाई जाई चोकस कि महापुरसोनु मन केटलू दिविय होई छे, केटलू प्रफुल्ली तुमने जो टाइम मले ने, तमें देवराह बाबा लग जो, ओनलाइन, एक बहु भारतना महान संत थया, एवा सिद्ध योगी हता, हमना हमनाना भारतना इतिहास मा महान महान समर्थ मा समर्थ सिद्ध य योगी मा यमनू नाम छे, गुरुजीनी कृपाथी अमें नानी उम्मर मा, आ संस्कृतनी विद्यामा गया भणवा माटे, अमने संस्कृतनो खासकरने वेदांत, खासकरने न्याय, खासकरने धर्मसास्त्र, जे मने भणायवा, उत्तर भारतना प्रकांडने अधभूत वि अधवानोंने याद करने पन मने रदैमा आनन थाई, सीव प्रसाद वेदी जी, अयोध्याना, अजे भाय अमने 200-800 पुस्तो को लख्या छे, अने एक एक पुस्त केटला पाछा, बब्बे हजार चार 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 पेजना, यमनू एक नाम छे, आम तो मारे जाहर मा केवाई पन्डितो मा यमनू एक नाम छे, लेखन पिसाच, सु नाम छे? सु नाम छे? अने अमे तो 2-3 वरस जोडे रया छे, साजे पाठ पुरोथाई जे 6 वागे, संध्या वंदन करे, जमीले, थोडी वार 4 निकले, 8 वागे गरंत लखवा बेशे, अन लखवा लखवा बेशे, तमें सवारे 4 वागे निकलो, तो ये आक्खी रात लखता होई, पन्ड़ सवार सुदी मात 8-2 गरंत लखी नाख्यो होई, उद भट विद्वान, प्रतिभा नितो वातर ना करी सको, याद सक्ति नितो कल्पनात तमे ना करी सको, अमे भण्या न थी जाजू, बिजा विद ना महतू, एक 8-2-8 नी रुम्मा रेता, पन्ड़ अक्खु उत्तर भारत तमे वुरुंदावन मा गुरुजी न वुरुंदावन इतलू लखी ने मोकलो, तो वुरुंदावन ना वांदरापन, जे महापुरुस रोडुपर निकला होई ने, तो अन पगे लागे एवी प पाणी पन्णवा परता, अतली पवित्रता, आपड़ा जेवा गेशुपर रांधिने पन्णवा जमता, ये परंपरा आती पवित्र परंपरा ये रिते आक्खु जीवन जीवनारा, ये सिव प्रसाद द्युएदी जी, जेमनी पासे में वेदान्त भण्या, जेमनी पासे च्छे खुब सारी सांभली जी रविप्रशाद विवेदी जिजरे नाना हता त्यारे देवराह बाबा साथी रहे, रवाले पासे थबुड़ू भने ला, थबुड़ू सिखेला इह देवराह बाबानो एक विदेशी मानसी वीडियो उतारेलो रह्ता फोटो नोता पड़वा देता, वीडियो नोता उतरा देता, बहुँ सिद्ध हता, कोई मानता नी 200 वरस नी उम्मर, कोई मानता नी 500 वरस नी उम्मर, कोई मानता 700 वरस नी उम्मर, भगवान जाने सु उम्मर हसे, पन सिद्ध हता, आखो भारत देश जेनी सिद्धी ने अभव तो आवी एक महान विभूती येनो विडियो कोई उतारेलो हमना थोड़ा समय पेलाई विडियो कोई के यूट्यूब मा अपलोड करो छे विदेशी मान से पन विडियो मा तमने दुबळू सरीर बिजू कस्तु देखाई नहीं बोलता तो हताज नहीं गंगाना पाणी करता पन विशेश जेनी पवित्र ताओ हती आवा महा पूर्सो पड़ेनु कारण हतु योग कयू कारण हतु अत्यारनी दुन्या आकी ब्रष्ट थै रही छे येनु कारण चे भोग बद्धी बाजू संयम विनानों भोग वधी रही हो छे तमें जो कपडामा खावामा पिवामा बोलवामा चालवामा सुवामा कोई जिगे संयम खरो आप भोग जे वध्या छे ने एना थी रोग पन वधी रया छे योग जो वध्या ने समाज मा योग जो वध्या ने अधभूत वस्तु छे योग सूँ छे ये मारे तमने समझाओ छे चितनी वृत्तिनो निरोध करवो येनू नाम योग वचनाव्रतमा महराजें कहे जें खेतर मां कोस चालता होई यह 20 कोस ना अलग-अलग प्रभा होई तो यह प्रभाबू ताकात्वावा न देखाई पने विशे विश कोस यह प्रभा जो भिगा थाई नें तो मोटु पूर आवे, गोडापूर जेवु पूर आवे, एना प्रवामा वच्चे कोई अटकी न सके, इप्रवाने कोई रोकी न सके, यहम इंद्रियोनी उरुत्ती चारे बाजु फेलाएली छेने, एतला मात्या प्रोब्लेम थाई छे, इंद्रियोनी उरुत्ती जो एकत पत्रीत थाई, एक जिग्याई, एक विशेव उपर केंद्रीत थाई, तो महराज इम कहे क्या जीव धारेत्य लक्ष्य प्राप्त करी सके। वचनामृत मापन महराजे वात्करी, जेम कोई भरत-भरनारी स्त्री होई, तो भरत-भरती भरती, यहाँ वच्य काच, वच्य मोती, अलग-अलग वस्तु भरती जाय। में कईयु ने, मन केटलू चण्चल छे, विघ्नानियम्माने छे, मनस बेठो छे, सांत बेठो छे, चंचल नई, बागमा नई, थियेटर मान नई, सिनिमा मON, सांत बेठेला मनस ना मन मां 1 मिनीट मां 20 हज्यार जेतला नाना मोटा संकल पतम थयाता होई मुक्तानंद स्वामी के आ रेतिना प्रवाहमा जेतला कौन छेने एतला मानसना मनमा संकल्प छे खुब सरस आपना रुसियोय जे लख्यू छे कउचु थोड़ू मानसना मननी त्रण भूमिका छे जे साधके करवी जोई एक पेल्ला मानसना मनने निर्विकार करवू जोई खोटा संकल्पो खोटी इच्छाओ खोटी वासनाओ खोटा घाट मानसना मनमा सतत्थ या करताओ तमे जानो जो ये विकार छे बगवान ना भकते कोई पन रिते मेनत करीने पर भगवानने प्रार्थना करीने पोताना घाट ने ओल्खीने विकारूने ओल्खीने निर्विकार मन करवू जोई मन जारे विकार विनानू थाई त्यार पछी मानसना मनमा विशय तो रेवानाच छे पछी निर्विशय मानसना मनने निर्विशय करूँ जोई निर्विकार थेलू मन पछी निर्विशय बने विकार एकले खोटी इच्छाओ खोटा घाट पण विशाई एतले सुँ जेमके आपड़े बेठा छी है कस्सुने तमें बेशीन क्यारिक ट्राय करी जो अब्राहिम लिंकन ने पोते आ प्रियोग करो छे बेंजामिन फ्रेंकली ने आ पोते प्रियोग करया छे दुनियाना इस्टन के वेस्टन विग्नानिकों के ग्नानिय मुनियों के महर्सियों दरेक कोई जुदी रिते कोई बिजी रिते कोई त्रिजी रिते पण आ प्रियोगुपर आएवा छे अब्राहिम लिंकन येने क्रोधने काबु मां करवा प्रियोग करेलो क्रोध आवे एकले क्रोध करवा नो नहीं पन जिये मनमा इच्छा थाई हो बेंजामिन फ्रेंकली ने पोतानी खोटी आदत सुधर्वा माटे केवा केवा प्रयोगो करा तमें वाचो इतिहास आजना मानस ने बद्धानी चिन्ता छे पन क्यारे आपड़े आपड़ा मन्य सुधार्वा मेनत करी क्यारे आपड़ें थयू पन खरू क्या आपड़ा मन्य आपड़े थोड़ू सुधार्वा नी जरूर चे आटलो पन विचार आएवो क्यारे पढ़े आपने एम पन खबर पड़ी कि आ बद्धानु कारण आपनु मन छेऊ तमें कत्थामा रोज सांबलो छो मुक्तिनु कारण पण मन छे बंधनु कारण पण मन छे पण विचार पन आसीत बगत आउतो नथी आपन ने कें आपने 11 आपना मनने तपाशिने जोयूज नथी आपने एकला उंडा उत्रयाज नथी मनमा पडेला विकारो ये दूर थाय पछि मनमा पडेला विसयो येने दूर करवाना निर्विकार मन थया पच्छी मनने निर्विशई बनावो जोईए निर्विशई मन बने त्यार पच्छी मनने निर्विचार बनावो जोईए पच्छी कोई विचार पड़ नहीं अन्य निर्विचार नी भूमीका एटले महराजनी वचनामृत्मा करली वात अखंड वृत्ती नी भूमीका योग सास्त्र प्रमाणे यनुज नाम समाधी योग सास्त्र प्रमाणे यनुज नाम निरोध योग सास्त्र प्रमाणे भौतिक जगत प्रमाणे वचनामृत प्रमाणे यनुज नाम तनमयता तनमयता एकले कोईक मानस जे में वच्चना मुर्त मां माहरादी द्रिश्टा देप आपड़े कई है अरे लोभिहे कामी हिनारी पियारी जिमी लोभिही प्रिय जिमी दाम क्यों रघुनात निरंतरा प्रिय मुहिलागे हुराम कामी मानस ने मनगमती स्त्री मले अने मानस केतलो तनमई बनी जाई आसपास सोचे ये भुली जाई हुँ कोण छू ये पन भुली जाई सामे कोण छे ब्रह्मा जे वो ब्रह्मा पुता नी पुत्री उपर आसक्त थाई ब्रह्मानी वात नथी पनाकी दुनिया आज दिशामा चाले छे। दिक्री उपर आसक्त थाई। दिक्री पन पाची सरस्वती, सुरुष्टी नो पिता ब्रह्मा आसक्त थाई। अरजुन्य जेमसों देखा तु तु जाड नई, डाल नई, पंखी नई, सु पंखी नी आखज देखाती हती आने तनमाई ताकेवाई। येम पची हूँ नई, मारा नई, पची कोण देखाय खाली? माराज एकला देखाई, जैरे तनमाई थाई त्यारे। येनु नाम अक् अमे पुना मा हता, पुना मा बे दिवसनी सरस नानी सिबीर हती, ए सरस मजानु जंगल, जंगल मा अपड़ा पुना ना भक्तो हता, सिबीर हती, गुरुजी पधार्या, अरी भक्तोने खुबज आनंद थयो, अमनानी वात, वीडियो के केमेरो के उकई हतु नहीं, बाकी र एकोडिंग अमुक राखवा जेवो हतु, एकली सरस सिबीर, पची प्रस्नोत तरी हती, एमा एक प्रस्न पुछानो, के गुरुजी मानसी पुजातो करियेची पन मन स्थीर नथी थातु, गुरुजी एकलो सरस जवाब आपो, त्यारे कहिए गुरुजी आवेन, त्यारे पुछी शो, गुरुजी के हुँ, मारा मनने स्थीर करवा माटे मंशी पुजा करता पेला, त्रण वार प्राणयाम करूजू, एमने त्रण वार प्राणयाम करिया, औने प्राणयाम पची एमना सरीर माजी स्थीरता, एमना चेहराव पर जे तेज देखानूने, आसित परतालनी मिटिंग मा होई, अतला मोटा मोटा कारभार करवाना होई इनी वातोचीतो चालती होई, अनेक प्रकारना समवादो थता होई, पनी समवाद नी वच्चे पन गुरुजी नी ये स्थिर्ता, येनुजे बेलेंस, बेलेंस ओफ माइंड, ये जे जोवा मले छेने, आ योगनी भुमिगा, कई, योगनी भुमिगा, कंडारी मा सवारे कथा थती हती हती, सवारे कथा मा तमने खबर छे के सहज, सवार नी कथा थोड़ी अगरी पड़े, कारण के संत, वातावरन ठंडू होई, येमा रात्रे पाची थोड़ा मच्छर करेड़ा होई, उंगुपूरी थाई नहोई, खबर नी त्य दीशे सोंथियो धिरजाख्यानी कथा चालेने, पची अड़्धो कल्लाक नी कथा होई, 15-20 मिनित कथा थे, बद्धा संतों येवी मिठी उंगा आविक देने, आम बधा डोलवा मेड़ा, एकले गुरुजी एक अथा स्टोप करी, गुरुजी के चालो, सुँआएवू, रेकोर्ड छे, कितला बदा संतों आजर हता, 15-20 ने, सुँआएवू ने, एक सब्द नी खबर नो थी, सुँआएवू ने, सुँआएवू प्रस आवाद्तो, बोली सकाई, पन समझवी अगरी छे, यागनिक साहबनू, भगवान स्वामियान उपरनू करेलू रिसर्च, थिसिस, ओतो बोव वर्सो थी, आ जगत माज वांचन मा छोन, एटले, आ विशै निकले मने बोलवानी बोव इच्छा था, एपन पचियम थे, आब भगवान स्वामियाने जे स्टेटमेंट आए पूछे, जे विरते सीह, बकराने पकड़े, एम महराज बोल्या, अमे अमारा मनने पकड़िली दूछे, मनने कई दिदू, खबड़ार्द छे, जो भगवान सिवा विजो घाट संकल्प करेओ, तो तारा भुक्का बोलावी देशो, छे आपड़ावो कंटोल मनू पर, छे आपड़ावो कंटोल मनू पर, मनने गुलाम छे मानसा, मननो इच्छावनो एतलो बदो गुलाम छे, येनी आगल एतलो बदो पांगलो बनी गयो छे, आदुखनू काराण, मानसनू मान छे, सुखनू कारण पाण, मानसनू म बंधन नु कारण पण मानस नु मन छे मुक्तिनु कारण पण का मानस नु मान एव मनुस्याणाम कारणं बंध मुक्सयो हो सुक मन सानुकुल छे तो सुक छे बेदीउस पेला साइरी कई थिन तमने दुखने जो स्विकारी लेवाई तो दुखनो कोई भार नथी अने बधीवाद जो सवली लेवाई तो सांती नो कोई पार नथी मुटा पुर्षोनी मननी जे भूमी का छेने इस समझवा जेवी छे अने मन तोज केलवाई योगनी धारणा के साधना के आपने खबर होई योगनो अर्थ थाई परमात्मा साथे जोडावू गीता ये त्राण योग बताएवा भक्ति योग गनान योग अने कर्म योग हठ योग प्रदीपिका जे आपने गयकाले सास्त्रनी वाद साम्बली योती एमा एक योग बताएवा राज योग जे पतंजली महराद नो योग छे आप बद्धा योग एकले रस्ता भगवान साथे जोडावाना रस्ता पनावे अश्टांग योग एकले अगरु ग्नान पन थोड़ू लेवू जोईये यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान अने समाधि अवे यम, यमनो अर्थ थाई, कंट्रोल, अंगरेजी मासो थाई, कंट्रोल करवो, निग्रह करवो, जे विरिते गोडा होए, गोडा, ये निव उपर तमें बेशो, तमारातमा लगाम जोईये, लगाम वगर घोडा उपर तमें बेशो, तो क्यारे की घोडो तमने निचे नाखे, इंद्रियो घोडा जीवी जे, येनो कंट्रोल के विरिते करवो, तो पाँच प्रकारना यम गणा आमायवा, अहिंसा, मन कर्म वचने कर कोईनो अहित्म विचारू ये अहिंसा जे, सत्य, वानी थी, के विचार थी, कोईनो बुरू न बोलवू, न इच्वू, ए सत्य छे, सारू जी च्वू, अस्तेय, चोरी न कर्वी, आना पाछे एक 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 ना विश्तार छे, पन टुक मा तमें समझे सको, अटलू अटलू चरिया, अने अपर इक रह, जरूर करता वधारे वस्तु भेगी न करवी, आज ये नथी लागतू, मानस छे, येनो घर गोडाउन जेवू बनतू जाईचे, मानस पोतेज, पोताना घर मा मालिक थाईने नहीं, चोकिदार थेने रेतों होई, घर ने सजावामा, घर ने पोतेख खसाई जाई, अमेरिकानी लाइफस्टाइल तो एवी छे, आतो तमे बदा भगतो छो एटले सत्संग मारी टाइम काढ़ी सको छो, बाकी आ डेस नी लाइफस्टाइल, मट्रियालिस्टिक लाइफ एटली बधी वत्ती जाई छे, भहुतिक ता एटली बधी आगल करवो, अहिंसा, सत्य, अस्ते, ब्रह्मचर्य अने अपरिग्रह, इंसा उपर करवो, असत्य उपर करवो, चोरी उपर, एटले कोई पासिती, कोई वस्तु कपट द्वारा, युक्ति पूर्वक छिनवी लेवी, कोईक नी मालिकी नी वस्तु, एपैसा, के वस्तु, के पद अपरिग्रह, बीन जरूरी वस्तु प्रत्यनु खेचाण, एना उपर, कंट्रोल, थोड़ा वर्सो पेला, अमेरिकाना कोई ख्यात नाम लेखके लखेलो, एना जर्नल मा पबलिस्थेलो आर्टिकल कोई मने मोकले होतो, के अमेरिकामा बाई करवामा आउती, मुट्टा भा आगनी वस्तु केतला तका वपराई चे, एना उपरेले खतो, अमुक तका वस्तु तो लोको खरीदे छेने, खोलवानोई टाइम नथी मलतो, एने आखका अमेरिकानू स्टेटिस्टिक आई पूदू, खरीदे छे, पछी ये वस्तु एने खोलवानो पन समय नथी मलतो, अ अटली वधी आशक्ति थी संग्रहुरुत्ति वधी जे, यम पछी नियम, नियमनो अर्थ थाए वरत, एटले के प्रतीगना, पाँच छे नियम, सौच, संतोस, तप, स्वाध्याई और इस्वर प्रणिधान। पवित्र रिते रेवु एच्श सौच छे, ब्हार्थी पवित्रत दानकरी ने, अंतरती पवित्रत भग्वाननो ध्यानकरी, स्मरणकरी, मन्य चुख्खूराखिया, आस्व च्षे संतोस, जे मलुँँचे, अने जितलू मलुँँचे, यमा आनंदर मानुऊ, सुमानुँ संतोस क्यों क्यवाई छे संतोस परमम सुखम संतोस जेव सुख न थी पड़ आजना मानस नी संतोस उरुत्ती देखाई छे तमने के त्रिजू तप जानी जोईने भगवानने राजी करवा माटे कई कष्ट सहन करवा समझन पूर्वक कई कष्ट स्विकारी लेवा दुखने स्विकारी लेवा अनौर्थे वो थयो प्रेक्टिकल अर्थमा जमके गर्मी वधारे पड़ी बहु वधारे गर्मी पड़ी अने बहु गर्मी लागीन क्यारेक एर कंडिशन बंद थे गयू तो एवा समय मा स्विक्कारी लेव। कईन एवा वु क्यारेक थाए। पची सववार्थी माथा पचाडे मरी गया आजे तो एरान थे गया। गणा लोको तो माथा पचाडता हुए। गणा मेतो जुए पलेन मा बेठा होए निया। पलेन मा क्यारे उपड़ से। हुँ थसे आवे। आलोको पलेन वारा जारे होई त्यार आउनाउज केरा करे। पलेन अड़ोकल्लाक लेट थाएन पणा एकलो बदो आकलो व्याकलो थोईगे आपनेम थे तुँ बारी माजी कुदीन निचे पड़ी जा जा तार उतावडो होई तो। नकीत छे ये ज्यारे उपड़वानू त्यारे एमा कोईनू चालवान नथी। पण धिरोज न थी। कोई परिश्थितिने कोई संजोगने स्विकारवानी मानसना मनमा तयारी न थी। अमना इंडियामा एक दाखलो बने ओजी बैई। वो आगात लागे विवाद। अमना ज मने थोड़ा दिवस पेला कोई वाद करी। बोड़नू एक जाम आयव। एक जाम मा कोई बाळक येनु एक्सपेक्टेशन हसे कि मारा 96% आउसे और इंडियामा बदा टेस्ट बदा बवव लेवाई। ये दस मानी 12 मानी एक जाम मा बधा बवव टेस्ट भाना हसे। वद्दा टेस्ट नियं अंदर बधी एक जाम sì इले अंदियर जे पहला क्लासीस चलता हूत ओनलाइन होई एकजाम बद्धी एकजाम मा 96 प्लस आ छोक्रा ना परसंटेज आवेला एतले आखा घर ने इछोक्रा ने पन कॉन्फिडेंस के 96 तो आउसेज अने छोक्रा ना बेदलक 94 परसंटेज इंडिया मा बोड़नी एकजाम मा एवा छोक्रा ये सुषाड केरो छोक्रा ये सुषाड केरो मारे केवू छे एक अतलू बदू मानस नू मन जारे कड़क थाई जाईने कोईपण परिस्थितीमा त्यारे दुख दुखने दुखत छे 96 आवाद जो ये इसक राखवोद जो ये खोटू न थी पन 96 नी जगे 94 आत मोट बेड खराब छे आतप छे स्वाध्याय शास्त्रवांचन अने 7 नू 19 श्रवण इसवर प्रणीधान थोड़ीवार बेशी भगवाननी मुर्तिने याद करी मानसी पुजा करिये भगवाननू ध्यान करिये भगवाननी मुर्तिनी सामे बेशी एक चित्त ठईने 14 विन्थी मुखारविंद सुधी माहरादनी मुरुति निरखीये सुवाजीये, त्यारे आख बंद करी भगवाननी मुरुतिनू,ourwind थिलही मुखारविंद सुधिनू ध्यान करीये, तिलचिन्ना पाठ करीये यम एटले कंट्रोल करवु नियम एटले प्रतिगना करी यमनोर्थ थाई खोटी प्रवुर्ति थी पाचु वढ़वु चांबल जो खोटी प्रवुर्ति छोडवी हिंसा चोरी स्त्री आशकती वगेरे नियम एटले सारी प्रवुर्ति माँ द्रढ थाऊ समझ्या त्यार पच्छी छे आशन आशन एटले के 84 प्रकारन आशन छे अलग अलग आपने भगवाननों ध्यान करी सकीए एटले के आपना सरीर ने आपना सरीर ना उन्मादने काबुमा लई सकीए ये वी रित्या सरीर उपर कंट्रोल मेरावो जरूरी छे गोडों छे शरीर पन जेम घोडों तमारी पासे होई पने केलवाई लोग घोडों नहों होई तो क्या रेक एहरान करी नाखे है आ सरकस मां हमना आज कोई मने वीडियो मुख लोचे पिला सीह होई ने सीह सीह नी साथे काम करना रा मानसो खबर नी 3-4 सीह होई अने पाचे पेला सरकस न दरं मारता है असे और के अचानक थायोn अने सीह तो सीह सीह नों मगत गई हो तो सीह सिद्धा पंजह मारी मानस ने त्यान त्या फाड़ी नाख्यो सिहतो सिहत छे एने केलेवामा कोईक जो खामी रही गए तो तमे पची येनी जोड़े खेल करवा जाओ तो सफल नहीं थाओ तो आपणू मन तो सिहतो करता पन खराब छे आपणू आ सरीर आपणियां इंद्रियो सिहितो एककजवार मारे आ इंद्रियो ये आ आतमाने करो लोशोती गुलाम करता छे जाणोँ छे आ मन आ बुद्धी अंतह करण आ इंद्रियो करोड हो जन मति आतमा स्वतन्त्र छे येने पराधीन बनावी गुलाम बनावी अन्या जगत्मा भटकावे छे ने कौन भटकावे छे इंद्र युनाम तो करन मुख्ये तो ये छे ने देहने किलाववो सरीरने स्थीर करवो पदमासन वगेरे अनेक प्रकारन आसनो तमें जानो छो ये तले आपने मानसी पुजा करवा बेशिये गुरुजी मानसी पुजा करता हो ये तमें क्या रेक दर्शन तो करजो फोटानो ये रेक ट्रैक्टिकल तमें जोजो तो खरा पुजा मा दर्शन करवा जाओ जो जोजो तो खरा आपनेम थाई कितली स्थीरता कितली स्थीरता म मनिलाल भालजा साहिब नी वात मने बहु गमे यमनु ब्रह्मविद्या नामनु पुस्तक छे महान मुक्तता भालजा साहिब ये वात करता पेला सरीर स्थीर थाई पछी मन स्थीर थाई औने पछीज ना पेला सरीर स्थीर थाई पछी इंद्रियो स्थीर थाई औने पछी मन स त्यारे जिने रदैना आकास मा भगवान नी मुर्तिना दर्शन थाई आख बंद करे एकोटे रवे चंद्र थे कोटे रवे सुर्यनी कांते जाखे करे इवातारा उरविसे करोड करोड सुर्यने चंद्रना तेजीने जाकु करी नाखे अतलो अनन रदैमा ज्यारे मुर्ति देखाईने त्यारे थाई अव मुक्तानाद स्वामीय गायु ॅनुभवीने गायु छे पण ए अनुभव क्यारे थाई सरीर स्थिर थया पछी इंद्रियो सान्त ने स्थीर थाई, पची मन ज्यारे स्थीर थाई, एकाग्र थाई, मुर्ती मैं बनी जाई, मुर्ती मा तनमै बनी जाई, त्यारे यहने एतलो आनंद आवे, एतलो आनंद आवे बहुतिक जगतना आनंद करता करोडो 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 घणो आनंद महरादनी मुर्ति माझे यम पची नियम पची आसन पची प्राणायाम प्राणायाम एतले सुम आसन एतले सरीर ने स्थिर करवो प्राणायाम एतले प्राण ने स्थिर करवो प्राण एटले स्वास, प्राण स्थीर थाई, तोज मन स्थीर थाई, एटला माटे स्वास लेवानो, कोई पन तमे एक रिधम सेट करी दो, त्राण वार स्वामिनारायन, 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 स्वामिनारायन बोलता बोलता, जमना नाके स्वास लईये, येने पुरक केवाई बन्य नाक बंद करी त्रण वाग ए स्वास भगवारनु नाम लई अटकावो एने कुम्भक केवाई डाबा नाके पछी त्रण वार स्वामिनारायन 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 नाम बोलता ए स्वास ने छोडवो एनू नाम रेचक पच्छी त्रणवार भगवार नू नाम बोली पाच्छो ये स्वास त्याने त्यां स्थिर राखोई ने बाही ये कुम्भग केवाई पाच्छी पाच्छो त्यां थी स्वास डाबा नाके लेवो पाच्छो स्वास स्थिर करवो पाच्छो जमना नाके काढवो क्यारेक करी जो जो अग्यार वार के 21 वार 8 वार यू तमें करसो ने तमारी याद सकती वधी जासे याद सकते यतले unbelievable वधी जासे तमें एक वार वाच्यों से एक वार साह्मड़ों से एवू न्यवू एवा निवा सब्धो मातमें कल्पना तो कर अठवार युग पंदर दिवस करीतो जुओ पड़ा अब बोपोले जिमा पची ना करता सवारे विला जागी ने अथवा पुजा करी ने करिये खाली पेटे तो सारू अथवा जिमा पची सांजे पन जिमा पची 4 कलाग पची करिये तो येनी असर थाई कोईरे पेरलिसिस होए निमेतो जोयू छे वड़ुद्रमा डियर पटेल साइब सवामे रामदेव जीनो वड़ुद्रमा केम पहतो सिबीर हती येमने सांबलेलू मने वाद करी कि आरी तेमारे जहू छेन गया ये येमने केटलो बदो पार्किंसन केकली बदी दवा करिया महाथ आम हले पानी नो गलास पन पकड़ी न सके साथ दिवस सिबीर मा येमने प्राणायम अनुलोम विलोम प्राणायम करिया साथ मा दिवस पछी मलवाएवा मे वाद करी केवू लाग्यू मने के समी जो आम हाथ थी गलास पकड़ो हाथ थी लखवा लाग्या कल्पना थी ती मे जो येलून कवचु तमने अनुलोम विलोम प्राणायमे करिने साथ दिवस मा पार्किंसने लखवोच किवा नेक प्रकार नो दवा लेवानी टाइम मानस पासे समय छे पैसा खर्चवानों समय छे पन्दर मिनित बेसी ने एकाग्र चित्ते स्थीर मन करिने प्राणायम करवानों मानस पासे समय नथी प्राण एटले स्वास वायू येने कंट्रोल मा करे तो धिरे धिरेनी साथे मन पन स्थीर थाय इनु नाम प्रान आया मेटली एक्सरसाइज, स्वासनी एक्सरसाइज, इनु नाम प्रासयम, जे विरिते आशन चोर्यासी प्रकार ना छे, येम प्रानायम पन घंडा बधा प्रकार ना छे, प्रणव प्राणयम छे, भ्रामरी प्राणयम छे, अनियत प्रकार ना प्राणयम हो छे बराबर, प्रणे माथी कोई पन एक बे प्राणयम करता होई तो पन घणू छे, त्यार पसी प्रत्याहार, प्रत्याहार नो अर्थ थाई पाचू खेचुँँँँँँँँँँँँ संस्कुरुद भासा किटली मीठी औने किटली महान भासा अजे भै थोड़ी वात करी दो अजे उची वातों करिये छे थोड़ी बेवात वधारे करी देए उपसरगात धात्वर्थ बलात अन्यत्र नियते आहार विहार संगहार परिहार वत दुनियानु कोई ग्रामर दुनियामा हज्जारो लेंग्वेज छे पन कोई लेंग्वेज के कोई लेंग्वेजनु ग्रामर एवु न थी के जे 200 वरस करता पन वधारे एंसियंट जुनू होई आज संस्कुरुद भासा एक एवी छे जेनु ग्रामर जेनु व्याकरण 2500 वरस ती एकज व्याकरण जी चाले छे 2500 वरस पेला बनेला नीमो केतला नीम छे खाली कई खबर पड़िया जी बैतमने आमा कस्यु खबर पड़िए पण आतलू आ वस्तू समझवा माटे आ चवुद वस्तू बोईलो इचवुद वस्तू समझवा माटे मारे बार वरस लागया केतला तमारे केतला लागे चालू करो तो नुर्ताव साने इनट राज राजो ननाद धक्काम नवपंच वारम पाननी नामना रुसी हता येनी सामे महादेवजी प्रगट्थ या डमरू वगाईडू और डमरू माथी आ अवाज निकलो ओ इटलू मोटू आना पर हिसर्द चाले छे इटलू मोटू कोई हाज अन्या और अखबर नति आन के पिजा नी वाद करो लोकों ने गमे क्ञे oh कोई हास्च क्रिकेम नी वाद करो लोकों ने गमे बराबर कोई क्सरस प्रसंग नी करो आत करो इसे इसे इना ओ मर्म न भावो उट फास्त, और पे आपने पिक्निकज कर्वीन क्रिकेट जरम्मुए पछी तम्हे सु करो त्या कथा करो तो है एमा लहिमा जेन तम्हे कोलेटीनी दुकान खोलो तो शुथ है दंदो बंधज करो पड़े आतो वाद सास्त्रन आधर निकली चेतले करू 2500 वरस्ती एककज ग्रामर भगवाननी कुरुपाथी प्रक्टेलू ग्रामर आ चवुद सुत्र जेव बोईलो एमा थी उत्पन थेलू ग्रामर कितला बदा नियम तम्हे जे रिमोट कंट्रोल वापरो छोने जर्मनी मा रिमोट कंट्रोल नी सौथी पेल्ली सोध आ सुत्र जे वद्धारेमा वद्धारे संस्कृुद भासानू महत्वने गौरव अत्यारे जलवाय चे तो जर्मनी मा मने आश्चरीय थयू हमन आपड़ा कौसल बगजी माटे थोड़ा संस्कृुद ना पंडितो सोधीय ची या अमेरिकामा तो बेत्रन अमेरिकनों साथे मारे वाद थ इतलु फाइन संस्क्रूत बोले अजही भाई, अन्बिलिवेबल, क्यारक बोलाव सु या, आतो बोग दूर रिनारा मेलाची, केलीफोर्निया चेक, नोर्थ केरोलीना चे, यामने कोई न्युजर्सी मा पण छे एक, इतलु फाइन संस्क्रूत, आपन नेम थाई, आपणी ज आपनाज पूर्वजो, आपनाज रुस्योई करेली आप भासा, इन्वाजे कोने गनान, आमें पेंस्टेट युनिवर्सिटी मा गया, मने इच्छा आती, त्यां प्रोफेसर जर्मनना करदो मा वगेरे, परम लगु मन्जूसा, सब्देंदु सेखर, जेना नाम, आ ग्रं इलोको भणताता अंग्रेजी मा, आपने मताय, आलोको ने वंदन करवा जोईए, आपना इंडिया मा आ ग्रंतनु नाम पन कोईने खबर नहीं होई, एतला महान रुस्यों ना करेला संस्कृत ना ग्रंतो, जेने आपने जानता पन नथी, एवा ग्रंतो आलोको डिटेल मा स्टडी करे छे, चार प्रोफेसरों अता, आ हार, प्रत्य हार केम आ अनो अर्थ थे यहूं समझाओ छो, व्याक्रण केवु विचित्र छे, व्याक्रणना नीमो सफिक्स प्रेफिक्स तमे जानो छो, अंग्रेजी मा, एतलु छे, हर एतले हरी लेव, चोरी लेव, आ हार ए तो फरवू थेई जै, आ काड़ी नाखो, वी काड़ी नाखोन संहार करिदो, सम करिदो तोसों थेई जै, सपाचर करिदो, मारी नाखो, सब्द एकज छे, पन एकज सब्दना व्याक्रणना नीमो प्रमाणे, केतला बधा अर्थ ताय, कलुपना ती, सेफिक्स अने अर्थ संस्कृत भासाना मूल अर्थ प्रमाणे, केवामा आयवू, जेवी रिते गायो, येने गोवाल, लाकड़ी थी पाची वाली ले, आपने वाद करितीने, येवी रिते गा, गो, एकले इंद्रियो, इंद्रियोने विश्यो माथी पाची वाली सके, येज साचो गोपाल, एज साचो योगी, आ प्रत्य हार छे, पची धारणा, एकले तो एका ग्रता, तन्माई, मेकिदू, तन्माई थाई जवू, अने ध्यान, एकले बस, पुताना अस्तित्वने उगाली नाखवू, ये जे विशय मा, ये जे वस्तु मा, डुब्यो होई, एवो डु लिजाई, आवी तन्माई था तो अत्यार एकज्यांपल थी, आपफी होई, तो अपन अगरी जे, पन क्यारेक, क्यारेक तम्हे अनुभवी सको, कोई इवी प्रवुर्ति मा, तम्हे ग्याणी वखत जोडाई जाओ, तमने जम्वानो पन समय खबर न पड़े, समय जतोर य केटलो येपन खबर न पड़े, तम्हे आवु घणी वखत अनुभवोसे, आध्यान अने समाधी, एतले परमात्मानी मुर्तिनो दिव्य साक्सात कार, आने आ देहमा, आने आ सरीरमा, आने आ भवतिक जगतमा, दिव्य परमात्मानी प्राप्ति करविया समाधी, आ आठ अ हाँ, आ त्यल्लू काम छे、 नियम एतले सारी प्रावृति ने सरू करवी, आ बिजू काम छे, आ सन, एतले शरिर ने स्थिर करवू, आ त्रियू काम छे, खुडची उपर बेचिन पग अलावता हलावता ने आम छोड़ा स्थिर थहीने, चोथु, प्राण, एतले स्वास, येनों आयाम एक्सरसाइज, स्वासने पन धिरे धिरे लईये, रोकिये आने पची काढिये, लगबग 5 के 6 वरस पेला, अमे या पारसी पनीमा हता, पारसी पनीमा एक अमेरिकन योगा करनार एक व्यक्ति आवेला, गुरुजी पन हता, गुरुजी ने पन रस, एकले गुरु अमेरिकन व्यक्ति योगा करनार आठ दिवस मा एक कजवार जम्या छे, एनी साथे फोन मा वाद पन थे, गुरुजी जे पूछिव, ये प्रमाने ने जवाब पन आयपा बधा, एके धिसी नोट मिरेकल, आ कोई मिरेकल नथी, प्राणायाम थी जेतलो सरस अभ्यास करू, चुक आठ दिवस मा मने तो भुख नथी लागती, पना बदाने इच्छा ओ एकले, क्या रेक आठ दिवसे जम्या पात दिवसे जम्या जम्या रेक दस दिवसे जम्या मने भुखत नथी लागती, आउ साइम्भळू क्यानी तमे, रातो लोकन बगजमा ना प्राण नो आयाम एकले एक्सरसाईज करवी, त्यार पची प्रत्याहार इंद्रियोनी उरुत्तीने विशय मा थी पाठिवाड़वी, एक भगवाननी मुरुतीमा, एक विशय मा, एक लक्षय मा स्थीर करवी, धारणा एकले स्थीर करवी, एकागरता करवी, अने ध्यान एटले तनमय थवू, अने समाधी, एटले तनमय थामा आत्माना दिव्य प्रकासमा परमात्मानी दिव्य अनुभूती थाई येनु नाम समाधी, आविरित्य अश्ट अंग जेमा समाईला छे, अने अश्ट अंग द्वारा परमात्मानी मुर्तिनो साक्सातकार एटले के सम् योग थाई छे, एकले नू नाम पड़ू अश्टांग योग, भगवान स्रीहरीना रदैमा अश्टांग योग सिखवानी खुब इच्छा छे, भगवान तो योगेश्वर छे, भगवान तो योगी ना पण योगी छे, इस सिखवा माते नई, बन रुसी नी पांस्यावी दिव्य विद्या हती, यो रुसी जो भगवान ने आपे, तो रुसी पन धन्य बनी जाई, एकले रुसी नू कल्यान करवा माते, भगवान स्रीहरी एक सिख्य बनी ने आयवा छे, औने रुसी ना चर्णमा बेशी गया, प्रारतना करी, कि मारे सिखवात छे, थोड़ू व अने प्रथम जे अंग सिख्या होई, तेने पन उमंग थी सिद्ध करी देखाडता, बे प्रकारनी वस्ती, नेती, कुंजर क्रिया, नोली अने संक प्रक्साल नामे जे बद्धी क्रियाओ, तेने सुखधाम स्रीहरी पहला सिख्या, आपडा गुरुजी ने पेल्ले थी, द मुक्तानन्द स्वमिने बणवा मोकलिया, मोट्टी उमरमा, प्रेमानन्द स्वमिने ब्रह्मानन स्वमिने बणवा मोकलिया, अतला प्रकांड पंडितो होवा छता पन, शास्त्रनु ग्नान अने भगवाननी मुरुतिनु ग्नान आ बे ग्नान प्रगटावा माटे भगवा प्रगट थया। प्रिण चिठी उपर चिठी आए। स्वामिय आ किरितन गाओ॥ प्रगवी आ किरितन गाओ॥ पची में टकोर करी। में किद्वा स्वामिय दर्रोज किरतन लाहिमां आवे छे। ख़बर नी सामभलता आशे। आपड़े यूंड़ ना कईशे के। पण सामे आले त्यारे आपन ने थाई चेनो महिमा संगीत मा पण संतोने तयार कर्या गणा समय थी गुरुजीनी इच्छा हाती पण हमना अपना योगीराज भगत एक पार्षत छे जे छेल्ला त्रण वरस्ती योग सिखे छे चोरियासी आसन आ नेली आ नेती आ बस्ती आ न द्रीक रियाओ भगत एकलू सरस्चिकी गया छे त्यारे कंडारीमा मेने प्रयोग करया ता ब्रह्मसत्र मा आपने जोयूत थोडुजी पन सिखे चे योग प्राणायाम योगना अनेक अंगो छे अजी सिखे चे संस्कुरुत पन सारू भणे छे पन केवानू गुरुजीन अनुभव मा आवे अने पच्छी अनुभव मा आवे लिविद्या तमी बिजाने आपी सको समझावी सको पच्छी ते सिखेली बद्धिज क्रियावने वरणी गुरु गोपाल दास योगीने करीब तावता हता ते जोयने गुरुए विचार करियो क्या वरणी कोई सामान्य मनुष्य नथी निस्चित वात छे गोलोक धामना अधिपती स्रीकृष्ण भगवान छे तेज मुर्ती धरीने अहीं पधारिया छे दीन दयालू अने परमकृपालू ते परमातमा जानी जोईने माराव उपर कृपाक करीने रहिया छे गोपाल योगी पुताना मनमा वरणीने विशे श्रीकृष्ण नी भवना राखीने तेमना दर्शन करीने आनंद पामता हता जोयू एककजवार बतावे निलकंठ वरणी एवी न एवी प्रक्रियाव करवा लागया एक वकत मा जैने सिखता वर्सो लागये जैने सिखता जन्मो निकली जाई एककजवकत मा सिखी लेता हवे गोपाल योगीने पन भावत हवा लागयो बले बालक छे बले नानी उमर परणा कोई सामान्य विरत्ती न थी आप भगवान लागये जैने दिव्य भाव थयो वरणी पन वनमा थी कंद मूल भल अने फूल वगेर लई आउता बन्ने गुरु सिख्य साथे बेशीने प्रेमती जमता हता बन्ने एक वरस सुधी साथे रहिया योगनी क्रियाव द्व भगवान स्रियरी लोकिक भाव एक सिख्य तरीके गुरुमा भाव राखी रहिया छे तो योगी राज गुपाल योगी भगवान नाना छे पन ओलखी गया छे क्या कोई दिव्य विभूती पूरुस छे यैने भगवान भाव तयार्थ यो छे रदैमा घणी धिरज राखी ने ताड तड़कोने वर्सातनी धारावने वनमा सहन करता हाता आरी ते तप करिने योग साधता हाता बन्नेने महान सिद्ध जोईने गुवाल लोकोई घणी गायोनी साथे ते योगीवनी पासेज आवीने वस्वाट करियो कांटाला मोटा मोटा जाड जांकराने कापील आवीने तेनी उची वाड करिने गायोने राखवा वाडो करियो हतो छता सिह त्या आवीने गायोने मारी नाखता हाता ते गुरुवाडोए गुपाल योगी पासे आवीने पूतानी ते दुख भरी वात कही के रोज सिह आव अमें आपने सरणे आविया छिए। आविरिते आसपास्मा रहनारा गायोने पालोनारा गोवालो एजरे प्रार्तना करी। गोपालयोगी मुझजाय गया छे। भक्त चिन्तमणी वगेरे तमाम सास्त्रों मा कथा छे। कि हिंसक प्राणी थी केविरिते गायोने बचावी आविकड़ा अमने न थी आवड़ती। त्यारे बाजुमा बेठेला नाना बाल ब्रमचारी निलकंट प्रभुय कईू अरे योगी राज। आप जिवा समर्थ सत्पूर्शो पास्यावी कड़ा होई छे तमें संखनाद करो। तमारों संखनो ध्वनी जेतला प्रदेसमा फेलासे ने येतला प्रदेसमा थी क्रूर हिंसक प्राणी दूर थाई जसे। गोपाल योगीने विश्वास बेशी गयो छे अवे। क्या नाना ब्रह्मचारी नहीं आतो भगवान छे। ते अवाज वनना रुक्सो पहाड औने आकासमा सर्वस थले छवाई गयो। ते अवाज सांबली ने जितला हिंसक प्राणियो हता ते बधा भागी गया। पची फरिवार सिह क्यारे त्या आव्या नहीं ते थी त्यारे योगीनो प्रताव सहुने गणो जणायो। पची बार बार कोस्चुधी ना बधा गोवाड ते समय दूधने दहीं लावा मांडिया। केट लागतो खिर बनावा माते चोखा लावता गणी ना कहवामा आवे छता ते कोई ते लावता अटकता नहीं। आवे रिते बाल प्रभूये गायो ये ने पन सुखीकरी गोवाडोंने पन सुखीकरिया। पणा बध्धो प्रताप गोपाल योगी ने पन सुखीकरिया। प्रणा बद्धो प्रताप बाल ब्रह्मचारी एवा निलकंड प्रभुनों छे आ कथा खुब सर समझवा जेवे छे इनी वाद आपने विश्तार्थी आउतिकाले करीशु बोलो घनस्या महराजनी जै